पंजाब सरकार ने किसानों से अपने वादों को पूरा करते हुए उनकी फसल की खरीद शुरू कर दी है और सरकार की ओर से फसल की पूरी कीमत किसानों को देने की बात कही दरसल पंजाब सरकार ने किसानों से वादा किया था कि एक अक्टूबर से उनकी फसल की खरीद शुरू कर दी जाएगी जिसको पूरा करते हुए अमरित सर के मजीठा इलाके के दाना मंडी में किसान अपनी फसल लेकर पहुँचे इस गौरान कांग्रस नेता सुखजिंदर राज सिंग लाली ने मंडी में किसानों का हाल जाना लाली ने कहा कि हर साल किसान यहां मंडीों में फसल लगाते थे लेकिन इस बार हमारी सरकार ने कहा था कि मंडी में जब फसल आ जाएगी उसके एक दो दिन में ही किसानों को फसल के पैसे दे दिये जाएंगे जिसके शुरुआत हमने कर दी है